अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक हैं और आज की जो वीडियो है वो मेरे डेली व्लॉग से थोड़ी सी डिफरेंट है। आज मैं आपको Automatic Washing Machine जो है ना वो यूज़ करने का पूरा प्रोसीजर बताऊंगी, साथ इसका Review भी दूंगी और कुछ ऐसे तरीके भी हैं जो बताऊंगी जिससे आप इससे में जो है ना वो अच्छे खासे अमाउंट में जो कपड़े हैं वो धो सकते हैं और आपकी मशीन जो है वो ख़राब भी नहीं होगी, क्योंकि ये जो washing machine होती है ना इनको आपको बहुत तरीके से यूज़ करना पड़ता है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ, ये पैनासोनिक की है और सेवन के जी तक आप इसमें जो है ना वो कपड़े डाल सकते हैं, लेकिन जितना भी एक अमाउंट होती है उससे आप कम डालें तो बेहतर है। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में कपड़े डाल देंगे तो क्या होता है कि ये washing machine जो है ना वो स्टक हो जाती है और ख़राब भी हो सकती है। तो ये जो है वो फ्रंट लोड है, मैं आपको सामने से दिखा देती हूँ। इसमें आप जो है ना वो काफ़ी सारे कपड़े डाल सकते हैं, लेकिन एक तरीके से। तो मैं आपको सारा तरीका जो है ना वो आज बताऊँगी। सबसे पहले मैंने यहाँ पे जो है ना वो क्या करना है कि आपने जो भी कपड़े वॉश करने हैं सबसे पहले आप उनको सीधा कर लें। ऐसे ही अगर आप कपड़े डाल देंगे अंदर तो उससे जो है बहुत कम क्वांटिटी में कपड़े आएंगे और सही तरह धुलेंगे भी नहीं। तो मैं सबसे पहले सारे कपड़े जो होते हैं उनको सीधा कर लेती हूँ और ये देखिए मैं आपको दिखा भी देती हूँ। और क्या करना है कि आपने जो है ना वो दो पार्ट्स बना लेने हैं। जो छोटे वाले कपड़े हैं आप उनका एक अलग से बना लें और जो आपके बड़े वाले कपड़े हैं उनका आप अलग से बना लें। तो इससे आपको क्या फ़ायदा होगा कि सबसे पहले आप बड़े वाले कपड़े डाल लें और उसके बाद आप जो है ना वो छोटे कपड़े इसमें डाल दें। इससे क्या होगा कि आपके कपड़े भी धुल जाएंगे आसानी से और ज़्यादा आप धो सकते हैं इसमें कपड़े। तो मैं यहाँ पे जो है ना वो ज़रा कपड़े जो है वो अलग अलग कर रही हूँ। तो ये सारे बड़े वाले कपड़े थे मैंने अलग कर दिए और ये जो है ना वो छोटे वाले कपड़े हैं। तो अब मैं आपको सिखा बताऊँगी कि हमने इसमें डालने कैसे हैं। तो सबसे पहले ये मैंने शर्ट ली है, इसको आपने सीधा करना है और इस तरह से आपने इसको फ़ोल्ड कर देना है। जैसे हमने फ़ोल्ड कर दिया और इसको हम मशीन में इस तरह से ऐसे जो है ना वो रख देंगे। उसके बाद दोबारा से ये मैंने जीन्स ली है, इसको भी मैंने फ़ोल्ड की है और इसको हमने आगे रख देना है। तो आपने जो है ना वो दो रखने हैं, एक पीछे की तरफ रखना है और एक आगे की तरफ रखना है, ताकि एक जो है ना वो सही आपका जो है ना वो लेवल हो जाए। अगेन जो मैंने ट्राउज़र था इसको मैंने फ़ोल्ड कर दिए। एक कपड़ा आपने पीछे रखना है, एक कपड़ा आपने आगे रखना है। अगेन मैं इसको पीछे रख दूँगी इस तरह से। और अब जो नेक्स्ट आप लेंगे उसको भी आपने फोल्ड करना है इस तरह से और आगे रख देना है। इस तरह क्या होता है कि आपकी जो है ना वो स्पेस बन जाती है अच्छी खासी। अगर आप ऐसे ही कपड़ों को डालते जाते हैं तो उसमें ये होता है कि आपके कपड़े बहुत कम आते हैं। तो ये मैंने सारे जितने भी बड़े वाले कपड़े थे ये मैंने पहले रख दिए हैं। उसके बाद जितने भी छोटे छोटे कपड़े हैं मैं उनको जो है ना वो ऐसे ऊपर रखती जा रही हूँ और इसमें काफ़ी ज़्यादा अभी भी स्पेस है, आप देख रहे हैं कपड़े गिर नहीं रहे। तो ये सारे मैंने पूरे कपड़े डाल दिए हैं इसके अंदर जितने लॉन्ड्री बास्केट में थे। उसके बाद ये वाला वॉशिंग पाउडर मैं यूज़ करती हूँ, ये बहुत अच्छा है, लेकिन आप जो भी यूज़ करते हैं जो आपको जो है वो मुनासिब लगे वो आप यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ ये भी बहुत अच्छा है। अब यहाँ पे हम इसको खोलेंगे। ये वाला जो इसका सेक्शन है इसमें आपने डाल देना है वॉशिंग पाउडर और ज़्यादा नहीं डालना आपने।
आप देख रहे हैं कपड़ों के लिहाज से, क्योंकि बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो वो कपड़ों के अंदर ही रह जाता है। जो दूसरे वाला सेक्शन है इसके अंदर आपने डालना है जो लिक्विड क्लीनर होता है कंफर्ट, वो वाला, तो मैं ये यूज़ कर रही हूँ। और ये ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है कि आपने इसमें ऐड करना है, आप जस्ट वॉशिंग पाउडर से भी इसको जो है ना वो यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैक्सिमम लिखा हुआ है और एक इसकी एक लिमिट है, इस लाइन तक आपने डालना है। अगर आप इससे ज़्यादा डालेंगे तो वो जो है ना वो इशू हो सकता है, इसीलिए इन्होंने एक लिमिट दी हुई है। और मैं कैप में डाल के डालती हूँ ताकि जो है ना वो ज़्यादा ना डल जाए अचानक से। तो इस लाइन तक आप मैक्सिमम डाल सकते हैं और बस आपने इतना ही इसमें करना है। उसके बाद आपने इसको बंद कर देना है। अब आ जाते हैं दूसरी साइड पे। मैंने पीछे से मेन स्विच ऑन कर लिया है, उसके बाद यहाँ से इसको ऑन कर देंगे। और उसके बाद आपके पास यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं। हर मशीन का जो है ना वो ज़रा डिफरेंट होता है, लेकिन ऑप्शंस तकरीबन सेम ही होते हैं। तो इसमें यहाँ पे हैंड वॉश है, स्पोर्ट्स है, उसके बाद रैपिड फिफ्टीन है, जस्ट फिफ्टीन मिनट्स के लिए आप अपने कपड़े धो सकते हैं अगर आपके बहुत ज़्यादा जो है ना वो कोई आ, जो है ना वो फैंसी टाइप कपड़े हैं वो वाले। और ये जो ब्लैक कलर की लाइन है आपने इसके ऊपर लेके आना है। तो जो भी ऑप्शन आपको सूट करेगा मैं आपको यहाँ से दिखा देती हूँ उसकी टाइमिंग भी। तो अगर आपने हैंड वॉश करना है तो आपको एक घंटा चाहिए होगा। और इस तरीके से सारे जो है ना वो डिफरेंट टाइम्स हैं। अगर आपने जल्दी जल्दी धोने हैं तो आप फिफ्टीन मिनट में जस्ट धो सकते हैं। अगर कोई बिल्कुल न्यू कपड़ा है और आपने जैसे उसको वॉश करना पानी से। अगर बेबी केयर है तो उसके लिए जो है ना वो एक घंटा और बीस मिनट चाहिए होगा। तो डिफरेंट ऑप्शन है जो भी आपको सूट करे, लेकिन जो बेस्ट ऑप्शन है इसमें वो है मिक्स। इससे आप कोई भी कपड़े धो सकते हैं, बच्चों के भी धो सकते हैं, अगर बेड शीट्स हैं वो भी आप वॉश कर सकते हैं। तो ये एक ऑप्शन बहुत अच्छा है। अगर जस्ट आपने स्पिन करने हैं तो आपको बारह मिनट लगेंगे, आपने स्पिन कर लेना है। तो ये सारे इसमें ऑप्शन जो हैं वो मौजूद हैं। आजकल जो मैं यूज़ करती हूँ वो है डेलिकेट और ये है फिफ्टी मिनट्स का। ये भी बहुत बेस्ट रहता है। इससे भी आप कोई भी कपड़े आराम से धो सकते हैं, अच्छे से धुल भी जाते हैं, स्पिन भी हो जाएंगे इसके अंदर ही और टाइम भी इतना ज़्यादा नहीं है। तो मैं इसको फिफ्टी मिनट्स पे रख रही हूँ और उसके बाद बस आपने इसको स्टार्ट कर देना है और यहाँ पे आपकी जो मशीन है वो स्टार्ट हो गई है। और फर्स्ट जो है ना वो दो से तीन मिनट जस्ट ये पानी ले रही है पहले और उसके बाद जो है ना वो कपड़े वॉश होना स्टार्ट होंगे। तो पूरे फिफ्टी मिनट्स हो चुके हैं और मशीन पूरे टाइम पे बंद हो जाती है। अगर आप इसके बीच में जो है वो इसको पॉज करना चाहते हैं आप वो भी कर सकते हैं। और यहाँ पे हमारे कपड़े सारे वॉश हो गए हैं और नाइन्टी परसेंट तक जो है ना वो ये ड्राई कर देती है। उसके बाद आपने इनको स्टैंड पे डालना है या जहाँ पे भी डालना है तो आप डाल दें। और बेहतर है कि इस मशीन से आप जो कपड़े हैं वो उसी दिन निकाल लें या उसी टाइम पे निकाल लें। अगर ज़्यादा देर तक पड़े रहते हैं तो इनमें स्मेल आ जाती है, तो इसीलिए मैं कोशिश करती हूँ कि मैं उसी दिन निकाल लूँ। और अगर आप उसी टाइम पे निकालते हैं तो बेस्ट है। और ये आज की एक छोटी सी वीडियो होती है, एक छोटा सा डेमो हो, अगर अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।